90% आप अपना समय जो है घर में बिताते हैं और आप एक दिन में 3000 गैलन से ज़्यादा एयर अपने अंदर लेते हैं। और अगर आपका घर बंद है, आप आज के डेट में खुला वेंटिलेटेड एयर कहाँ रहता है, मेट्रो सिटीज़ में कहाँ रहता है? और उसी की वजह से एयर पॉल्यूटेंट्स जो आपके घरों में या तो पैदा होते हैं या घुस जाते हैं, वो ना सिर्फ एयर के अंदर रहते हैं बल्कि आपके शरीर के अंदर बहुत सारे असर जैसे विटामिन डी का सिंथेसिस जो नॉर्मली थोड़ा बहुत होता है वो भी कम कर देते हैं, इसीलिए सबकी कमी आ रही है। इवन थोड़ा सा भी एक, ये सारी स्टडीज हैं, ये even small increase in air pollution, थोड़ा सा भी अगर एयर पोल्यूशन बढ़ जाता है तो वो कोविड नाइनटीन के वायरस की किसी भी वर्जन की इन्फेक्टिविटी और मॉर्टेलिटी रेट को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है।
The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
तो एयर पोल्यूशन अपने आप में बहुत खतरनाक चीज है। एयर पोल्यूशन घर में हो बाहर हो, उससे अपने आप में ही बहुत सारे लोगों की जान जाती है। और आप, आप इसके बारे में अगर, अ, स्टडीज देखें, लैंसेट की स्टडीज में, तो अकेले इंडिया के अंदर ही 5 ट्रिलियन इकोनॉमिक लॉस देखने को मिला है, अ, मिलेगा by the year 2024 just because of air pollution. बहुत बड़ी प्रॉब्लम है एयर पोल्यूशन इंडिया के अंदर और 90% ऑफ द टाइम्स आप अपने घरों में रहते हैं। हाउस होल्ड एयर पोल्यूशन जो है, जो आपके सॉलिड कुकिंग फ्यूल जो आप यूज करते हैं, ये बहुत बड़ा रीजन है। 3.5 मिलियन डेथ्स होती हैं इससे एनुअली पूरी दुनिया में, ये स्टडीज में निकल के आया है। यानी इसके वजह से भी जो आप खाना पकाते हैं, जो फ्लावर्स में पोलन ग्रेन्स में वहां पे उनके पोलन्स निकलते हैं, एलर्जिक कंपोनेंट्स निकलते हैं, इवन जो सोफा है, सोफा उसके ऊपर जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, अगर कोई चिमनी है घर में, बर्नर्स हैं, कोई कॉफी चाय से निकलते हैं, जो आप घर में क्लीनिंग के लिए स्प्रेज मारते हैं, इन सब से आपके घर में एयर पोल्यूशन बढ़ता है, घर के अंदर पार्टिकल मैटर्स आ जाते हैं या फैल जाते हैं। और यही इसी चीजों का लॉन्ग टर्म एक्सपोजर, क्योंकि ये दिनों में प्रॉब्लम नहीं करता, ये सालों में प्रॉब्लम, महीनों में प्रॉब्लम करता है। Long term exposure in several air pollutant के ऑल कॉज मॉर्टेलिटी बढ़ाता है। ये सारी स्टडीज कोट की जा रही हैं एक के बाद एक, मेडिकल स्टडीज के बारे में आपसे बात हो रही है। एयर पोल्यूशन जो है इसका एक बहुत बड़ा रोल है आपके मेंटल कंडीशन के ऊपर भी। अमेरिकन लंग एसोसिएशन कहते हैं कि अगर आप अपने घर में बिल्कुल स्मोक फ्री जोन रखें, कोई गलती से घर के अंदर स्मोकिंग ना करें, आप कैंडल्स या सेंटेड कैंडल्स, खासकर सेंटेड कैंडल्स या कोई फ्रेग्रेंसेस आप जलाते हैं, अगरबत्ती या जलाते हैं तो वो भी ना जलाएं। आज का जमाना ऐसा आ गया है कि वो भी आपके घरों में एयर पोल्यूशन करेंगे।
खासकर अगर आप मेट्रो सिटी में हैं तो। और आप एयर क्लीनिंग या सप्लीमेंटल फिल्ट्रेशन स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हैं। आप बहुत जरूरी है, आप इसे पोर्टेबल या घर में filters, air purification system, air purifiers का इस्तेमाल करना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, स्पेशली अगर आप आपके घर में प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं है। अगर आपके घर आपके आप मेट्रो सिटीज में रहते हैं और बाहर का एयर एक्यूआई जो है, एयर क्वालिटी है, बहुत खराब है, तो पोर्टेबल एयर क्लीनिंग सिस्टम्स या आप घर में रखने वाले एयर क्लीनिंग सिस्टम्स जो हैं ये रिकमेंडेड हैं और इनको रेगुलरली आपको सर्विस भी करानी होती है और इसके फिल्टर्स को रिप्लेस भी करना होता है। ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के रिकमेंडेशन हैं। अब यहां पर याद रखिए, कोई ना कोई हमेशा होता है हर फैमिली में जो is, who is more at risk from air pollution. कोई ना कोई आपका चाहने वाला ज्यादा वल्नरेबल होता है, जिसके ऊपर हाउस के अंदर आपके घर में मौजूद डस्ट माइट हो, पोलन ग्रेन हो, एनिमल डेंगर हो या कोई भी ऐसी एलर्जिक प्रोड्यूसिंग एजेंट हो जो उनकी प्रॉब्लम्स को, उनकी लंग्स को, उनकी हेल्थ को डैमेज कर सकता है। और यहां पर कई लोगों को एक्सपोजर होने के बाद में एलर्जीज भी इमीडिएट भी आती है, इमीडिएट आफ्टर एक्सपोजर से जो होती है ज्यादातर एलर्जी होती है, और ईयर्स आफ्टर जो होती है वो स्लो क्रोनिक डैमेज होता है इन सब चीजों से आपके लंग्स के अंदर जब वो जाते हैं। Chronic damage slowly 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 आपके लंग की कैपेसिटी कम होने लग जाती है, लंग्स में क्रोनिक डिजीजेस, ब्रोंकाइटिस ऐसी चीजें पाई जाती हैं। अभी लोग कहते हैं सांस फूल रहा है, बलगम ज्यादा आ रहा है, दिक्कत हो रही है। डब्ल्यू एच ओ के according average of benzene concentration, benzene जिसके बारे में अलग से एक वीडियो भी है हमारा, जो एक कार्सिनोजेन है जो एयर के अंदर केवल 1.7 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मिलीमीटर्स होना चाहिए, वो एयर के अंदर इतना होना चाहिए। इंडियन किचन के अंदर वो 31 से 45 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मिलीमीटर तक पाया जाता है। इंडियन किचन के अंदर जो हम पकाते हैं, खाना पकाते हैं, तो उससे बेंजीन भी प्रोड्यूस होता है और इस बेंजीन से, कार्सिनोजन से सिग्निफिकेंट डीएनए डैमेज होने का चांसेस होता है आपके इस तरीके के exposures, particle P M part two point five particles और ओजोन जो आपके किचन में निकलता है। तो किचन में आपके चिमनी होना बहुत जरूरी है और चिमनी के साथ साथ अच्छा वेंटिलेशन होना बहुत जरूरी है और चिमनी होने के बावजूद भी ये घर में फैलते जरूर हैं, याद रखिए। तो घर के अंदर वेंटिलेशन हो या फिर आपके घर में एयर प्यूरिफिकेशन सिस्टम हो, ये बहुत जरूरी है। और कुछ प्रकार के इंडोर पोल्यूटेंट्स जो हैं वो इमीडिएट इफेक्ट दिखा सकते हैं, बच्चों को कोल्ड, एलर्जीज जैसे सिम्टम्स आ सकते हैं। वो लगेगा कि वायरस हो गया, वायरल डिजीज हो गया, होता क्या है वो उस एयर पोल्यूशन की वजह से होता है जो घर में इस प्रकार प्रोड्यूस होते हैं। कई लोगों को ऐसा सिम्टम्स हो सकता है सिर्फ इस वजह से, राइट। <clears throat> तो कैसे पता करें कि आपके घर में एयर पोल्यूशन कैसा है, आपके घर में कितना हाल खराब है कि नहीं है। तो अगर आपके घर में मॉइस्चर कंडेंसेशन हो रहा है वॉल्स पे, दीवारों पे इस तरह से कई जैसी चीजें लग रही है, कोई कोने में या एरियाज में, और विंडोज में कहीं से स्मेल आती है, स्टफी एयर है, डर्टी एरियाज है, सेंट्रल हीटिंग एरियाज हो, एयर कूलर है या फिर चिमनीज है जो साफ नहीं की गई है, ऐसी जगह है जहां पे बुक्स रखते हैं, शूज रखते हैं, वहां पर आप देखें छोटे-छोटे मोल्ड्स आ रहे हैं, कालापन आ रहा है, तो फिर आपके घर में बहुत अच्छी मात्रा में पोल्यूटेंट्स हैं, राइट।
सिर्फ एयर प्यूरिफायर जो परफ्यूम स्प्रे कर देने से काम नहीं होगा, ठीक है? कचरे को भी हटाना होता है, एयर को भी प्यूरिफाई करना ज़रूरी है। सो ऐसे सिस्टम्स के लिए ही ये इंडोर मोल्ड्स और मिल्ड्यूज जो है ये बहुत डेंजरस हो जाते हैं और ये टॉक्सिक प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं, बहुत छोटे पार्टिकल्स, पार्टिकल 2.5 पीएम 1.0.0 जितने छोटे-छोटे वो टॉक्सिन्स होते हैं जो हवा में आते हैं। और इवन ये ह्यूमिडिफायर डिजीज फीवर, आप कई लोग ह्यूमिडिफायर भी यूज करते हैं और इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आ सकते हैं जो मोल्ड्स हैं या वायरसेस हैं, कुछ छोटे-छोटे बैक्टीरियाज हैं आके आपके शरीर के अंदर घुस सकते हैं। लार्ज बिल्डिंग में प्रॉपर इवन वेंटिलेशन सिस्टम्स जो होते हैं, एक जगह से दूसरे जगह पे ये ट्रांसफर हो सकते हैं, एक कमरे से दूसरे कमरे में। इवन एक कमरा खराब है तो उस वजह से भी दिक्कतें हो सकती है। तो ये प्रॉब्लम बहुत अनदेखी की गई प्रॉब्लम है और ये हर जगह पर है, इवन हॉस्पिटल रूम्स में, आईसीयूज में, आपके घरों में, किसी के ऑफिस में, ऑटोमोबाइल्स के अंदर, isolation room, bedroom, hotel room, चल बच्चों के रूम, वेटिंग लॉन्जेस, हर जगह की प्रॉब्लम है, सिर्फ घर में नहीं है। ऑफिसेज की बिल्डिंग्स जो हैं उनमें तो बल्कि वो बहुत ज्यादा बड़े सिग्निफिकेंट एयर पोल्यूशन के सोर्सेस हो जाते हैं। कई बार अनआइडेंटिफाइड ऐसे कई बीमारियां, Legionnaires disease, asthma, hypersensitivity, pneumonitis, ऐसे बहुत सारी बीमारियां इनके वजह से होती हैं। इन्हें बिल्डिंग रिलेटेड इलनेसेस कहते हैं, ईपीएस, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसीज। तो ये बहुत छोटी प्रॉब्लम नहीं है, इसको अनदेखा नहीं करना चाहिए।